एसिया का विश्वपरसीत सोनपूर मेला लग चुका है जिसको लेकर हर साल लोग इंतजार करते हैं इस बार करीब दो साल बाद सोनपूर मेला लगा है एसिया का विश्वपरसीत सोनपूर मेला को लेकर तमाम अनेक जगों से जो लोग है वो आते हैं बहुत लोग देखने आ जी हां कुछ भी मतलब कुछ भी खरीच सकते हैं गंगासनान के साथ सुरू होने वाला सोनपूर मेला एक महीने के करीब चलता है जिसको देखते हुए करीब दो साल बाद सोनपूर मेला लगा है इस मेले के बारे में बाते करने पर लोग बताते हैं कि किसी दौर में मेले में स सोनपुर में होने वाला ये मेला काफी प्रजलित है या मेला सोनपुर से हाजीपुर में जो है नदी किनारे कई किलोमेटर लंबा होता है मेले की खास बातों की बारे में बात कर ले तो लगतार तमाम चीजे जो हैं वो होती है इस मेले में मेले की खास बातों में शामिल यहां होने वाला लड़कियों का जिसे थियेटर डान्स कहते हैं थियेटर में लड़कियां डान्स करती हैं जिसको देखते हुए यह डान्स भी लगतार जो है साम से लेकर सुबह तक चलता है इस theater में यहां लड़कियां जो है जुन बनाकर dance करती हैं और दर्शकों का मनोरंजन करती हैं इनमें देखा जाये तो काफी भीड़ जूटती है या इसलिए कि theater के dance की अशलिलता के बारे में जितना कहें हमकम हैं बतादे आपको कि theater देखने के लिए लोग काफी बड़ी कीमत चुकाते हैं यह dance रात बड़ चलता है साम धल्टे ही देखा जाये तो शुरू होकर यह dance रात के बारा बज़े से लेके दो बज़े तक चलता है तो वहीं बता दे आपको कि पूरे शबाब जो है कहीं न कहीं रहती हैं तो वहीं अपने पूरे शबाब पर लगता dance होता है देखने के लिए जो है हर साल लोग की काफी भीर जो है कठा होती है वहीं एक ही नहीं मेले में जो है ऐसे कई थेटर लगाए जाते हैं जिसको देखने के लिए तमाम अनेक जगों से लोग आते हैं तो वहीं अलग-अलग जगों से लड़की आती है थेटर में डांस करती है इस साल सोनपुर मेले का उद्गाटन हो गया है और जिसको देखते हुए लगतार जो लोग ़ bucket difahar की पूंक्रित यश्विया आदों ने इस मेले का उद्गाटन किया साल इस साल सोनपुर मेले में उद्गाटन या फिर जो अलग अलग जग है देखा जाए तो भारत की अनेक राजियों से जो है लड़किया आती हैं, लोग का मनरंजन करती हैं, विश्व परसीद जो है देश का शोनपूर मेला है, जिसको देखते हुए सोनपूर मेला लग चुका है, इस या का सबसे बड़ा मिला माना जाता है और जिसको देखते हुए इस बार भी थेटर लगा है, और लोग देखने आ रहें, तो फिलाल इस कबर में इतना ही, और भी तमाम कबरों के NBC24 के साथ बने रहें, बहुत बहुत धन्यवाद,